हेलो और नमस्कार मेरे दोस्तों और फ्यूचर जजेस। आज हम एक बेहतरीन कॉन्सेप्ट समझेंगे इस वीडियो में और ज़िंदगी भर की टेंशन ये DPSP को याद करने की कोशिश करेंगे आज ही समाप्त हो जाए। और 100% अगर आपने ये वीडियो पूरी देखी तो आपकी ये जो प्रॉब्लम है DPSP को कैसे याद करें सीक्वेंस वाइज बिल्कुल आर्टिकल नंबर के साथ आज इसे ख़त्म कर देंगे। ठीक है, तो देखिए पहले समझते हैं कि DPSP क्या है। वैसे तो हम सबको पता है directive principles of state policy, but हम इसको थोड़ा सा समझ लेते हैं कि ये है क्या एक्चुअल में। देखिए ये कुछ ऐसे प्रिंसिपल्स हैं जो कि स्टेट को चलाने के लिए नेसेसरी हैं, बोला गया कि इन पे ध्यान रखिए। अब देखिए हुआ क्या, हमारा constitution किसी ने बनाया, ठीक है। अब हमेशा तो हर कोई ज़िंदा नहीं रह सकता, कोई भी मॉर्टल तो है नहीं, तो एक ना एक दिन सबको जाना है। तो उन्हें पता था कि आगे भी हमारी कंट्री ग्रो करेगी, नई नई सरकारें आएगी, तो उनके लिए कुछ उन्होंने प्रिंसिपल्स बनाए कि देखिए ये कुछ प्रिंसिपल्स हैं, इनको आपको अडॉप्ट करते रहना है according to situation and time, और इसको अगर आप अप्लाई करते रहेंगे तो हमारा स्टेट जो है, जो हम अचीव करना चाहते हैं अपने स्टेट के लिए, वो एक दिन अचीव ज़रूर होगा। तो वो उन्होंने कुछ डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स बना दिए, बट उन्हें ऐसा नहीं रखा कि आप इनको एनफोर्स कराने के लिए कहीं कोर्ट में नहीं जा सकते, क्योंकि वो according to time and need ये तुम्हें धीरे धीरे करना है। उन्होंने एक तरीके से डायरेक्टिव रखा आगे आने वाली गवर्नमेंट्स के लिए। जैसे हम लोग अपना एग्जाम्पल लेते हैं, आप लोग सब judiciary एस्पिरेंट हैं, ठीक है। अब आपको आज के दिन तो आप बिल्कुल एकदम से आप judge नहीं बन सकते, बट अगर आपने अपने लिए कुछ प्रिंसिपल्स बनाए और आप उनको कॉन्टीन्यूसली फॉलो करते गए तो एक ना एक दिन वो ज़रूर अचीव हो जाएगा कि आप judge ज़रूर बनेंगे। तो वही चीज़ थी कि डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स वही था कि जो हमें स्टेट को अचीव करवाना है उस दिन पॉसिबल नहीं था जिस दिन constitution बन रहा था, बट उन्होंने वो प्रिंसिपल्स लिखे, अगर आप इनको फॉलो करते रहेंगे तो हमारा जो भी अचीव है, जैसे सोशलिस्ट, सेक्युलर और भी हम क्या क्या चाहते हैं अपने स्टेट के बारे में, वो एक दिन ज़रूर अचीव होगा। तो इन्हें ही बोला गया DPSP, ठीक है। अब देखिए ये DPSP हमारे पार्ट 4 आर्टिकल नंबर 36 to 51 में आते हैं और इन्हें हम सीक्वेंस वाइज याद करेंगे और एक बार याद कर लेंगे स्टोरी की तरह, और आगे आने वाले हमारी सारी टेंशन खत्म हो जाएगी, हमें कभी भी इन्हें दोबारा भूलने की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले हम इसको ऐसे लेके चलेंगे कि हमें जो constitution बना रहे हैं वो हमें बता रहे हैं और हम गवर्नमेंट है हम सुन रहे हैं, ठीक है। वो हमें एक तरीके से ऑर्डर दे रहे हैं ये चीज़ का। देखिए सबसे पहले तो डेफिनेशन बताई गई, 36 में डेफिनेशन है। हम इनके अंदर के कंटेंट्स को कम डील करेंगे और हम बाहर की जो इनकी हेडिंग्स हैं वो ज़रूर ज़्यादा याद करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में, ठीक है। सबसे पहले तो देखिए डेफिनेशन बताई गई 36 में कि भैया जो स्टेट आप पार्ट 3 फंडामेंटल राइट्स में लेके चल रहे थे, स्टेट की मीनिंग जो वहाँ थी वो यहीं रहेगी, ठीक है। इसमें तो डेफिनेशन ऑफ स्टेट है, कुछ नहीं है इसमें। सबसे पहले डेफिनेशन बता दी, बेसिक चीज़। 37 Application of the principles contained in this part, ठीक है, इसके जो प्रिंसिपल्स हैं वो उनके एप्लीकेशन के बारे में बता दिया कि इनको आप अप्लाई करोगे और ये एनफोर्सेबल नहीं होंगे, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। सबसे पहले बेसिक डेफिनेशन, फिर application of the principles contain in this part, ये दोनों तो बिल्कुल बेसिक हैं, दो सेक्शन दो articles बिल्कुल बेसिक हैं, तो इनको तो आप ऐसे याद कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए कहानी शुरू होती है 38 से। 38 से कैसी कहानी है देखिए। सबसे पहले बोला गया, देखो बेटा आपको क्या करना है, state to secure a social order for the promotion of welfare of people. सबसे पहले आपको हम एक कंट्री सौंप रहे हैं, तो आप क्या करोगे, सबसे पहला काम, सबसे एक ब्रॉड प्रिंसिपल होगा कि आपको वेलफेयर ऑफ the people करना है, ठीक है, उसको हमेशा प्रमोट करते रहना है। कैसे? जैसे it means कि ऐसा ना हो कि सारा का सारा जो हमारा रिसोर्सेज है अमीर अमीर बनता जाए, गरीब गरीब बनता जाए, या तो फिर आपका जो ध्यान हो या तो सारा ध्यान आपका अमीरों पे हो कि आप उन्हीं के लिए सारी पॉलिसीज़ ला रहे हो, या तो आपका सारा ध्यान गरीबों पर ही हो। ये दोनों ही सिचुएशन नहीं होनी चाहिए, हार्मफुल है दोनों। अगर गरीबों पर ही ध्यान रहेगा तो जो मिडिल क्लास है, जो बिजनेसमैन है, उसके हिसाब की कोई पॉलिसीज़ नहीं आएगी, तो वो ग्रो नहीं कर पाएगा, तो कंट्री ग्रो नहीं होगी। तो आपको क्या रखना है, वेलफेयर ऑफ पीपल रखना है। सिंपल सी बात है, पहला पहला ब्रॉड प्रिंसिपल दे दिया, state to secure a social order for the promotion of welfare of the people, that's it. तो ये तो हो गया जो मेन प्रिंसिपल है 38 का, ठीक है भाई। उन्होंने कहा कि ठीक है तुम ये करोगे वेलफेयर ऑफ पीपल, उनका जी सर करेंगे। 39 में बोला देखो वेलफेयर ऑफ पीपल तो करना है, पर हम उसके लिए अपने आप से तुम्हें कुछ प्रिंसिपल्स बता के जा रहे हैं, इनको फॉलो कर लेना। उन्होंने कहा जी सर कर लेंगे। इस पॉइंट में 39 में कुछ प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है। अगर आप इसे अंदर से पढ़ेंगे, इस वीडियो में मैं अंदर से नहीं बताऊंगा डीपली, बट इसमें कुछ प्रिंसिपल्स हैं वो बताए गए हैं, ठीक है, कि मैन एंड वुमेन को इक्वली रखना है, और भी बहुत सारे प्रिंसिपल्स हैं, ठीक है। उनका ठीक है सर हम प्रिंसिपल्स बता रहे हैं, आपको फॉलो करना है, उनका ठीक है हो जाएगा। फिर कुछ टाइम बाद याद आया कि यार एक प्रिंसिपल तो छूट गया, वो तो शायद प्रिंसिपल में इन्वॉल्व होना चाहिए था। तो फिर 42nd amendment से ले आए उसे, कहा कि equal justice and free legal aid, 39A बना दो भैया, भूल गए तो कैसे बना दिया, हो गया। फिर कहा चलो ठीक है इतनी तो हो गई मोटी मोटी बात, हमने तुम्हें कुछ प्रिंसिपल्स दिए, एक भूल गए थे उसे ऐड कर लिया, कोई दिक्कत नहीं। अब कहा कि देखो सबसे पहले गाँव की बात कर लेते हैं, विलेज पंचायत को तुम ऑर्गेनाइज करोगे, कहा ठीक है सर हो जाएगा। तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत कौन सा आर्टिकल है, 40, ठीक है। अब 41 में कहा कि देखो विलेज पंचायत ऑर्गेनाइज हो गई, उनका जी सर हो गई, तो ठीक है भैया। राइट टू वर्क, इसमें हम 3 पॉइंट्स दे रहे हैं, बहुत ध्यान से सुनना। Right to work, to education, to public assistance in certain cases, ठीक है। सबको राइट टू वर्क होना चाहिए, राइट टू एजुकेशन होना चाहिए और पब्लिक असिस्टेंस का राइट होना चाहिए। कहा ठीक है सर हो जाएगा। तो देखो सबसे पहले 36 37 अगर हम बात करें, डेफिनेशन और एप्लीकेशन ऑफ प्रिंसिपल्स, कोई दिक्कत नहीं है। 38 में बोला कि मोटा मोटा ब्रॉड प्रिंसिपल सबसे पहले बोला कि वेलफेयर ऑफ पीपल करना है, जी सर हो जाएगा।
39 में कहा कि देखो वेलफेयर ऑफ पीपल हमने बोल दिया, पर हम अपनी साइड से भी तुम्हें कुछ प्रिंसिपल्स बता रहे हैं, ठीक है सर हो जाएगा। फिर 39A इसलिए ऐड किया क्योंकि एक प्रिंसिपल भूल गए थे, कहा कि यार 39A में ऐड कर लो, equal justice and free legal aid, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा पूछा जाता है। कब से ऐड किया? 42nd amendment 1976 से, ठीक है। फिर विलेज की सबसे पहले बात हुई 40 में कि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ विलेज पंचायत, ठीक है। 41 में कहा कि right to work, education and public assistance, ठीक है। अभी जो 41 है ना, इस 41 को पकड़ के बैठना और इसी से आगे आने वाले articles रिलेट करते हैं, ठीक है। सबसे पहले right to work, right to education and to public assistance. आप देखिए 42 में चलते हैं, 42 जुड़ा हुआ है 41 से, 41 से इन the sense देखिए सबसे पहले हम इसका लेंगे राइट टू वर्क, वर्क वाले को ले लो सिर्फ, एजुकेशन और पब्लिक असिस्टेंस को अभी फिलहाल भूलो, राइट टू वर्क लेते हैं। 41 में बोला था राइट टू वर्क। अब देखो 42 में बोला देखो भाई तुम राइट टू वर्क तो दोगे, पर ऐसा ना हो कि सिर्फ तुमने राइट टू वर्क दे दिया और हाथ खड़े कर लिए। उस वर्क को करने के लिए जो बंदा वर्क कर रहा है उसके लिए जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशन होनी चाहिए, मतलब वर्किंग इन्वायरमेंट होना चाहिए अच्छा, ठीक है ना। कहा हाँ भाई ये भी दोगे, कहा जी सर देंगे। तो राइट टू वर्क उससे related 42 provision for just and human condition of work and maternity relief, ठीक है ना। मैटरनिटी रिलीफ के भी प्रोविजंस को आप करोगे। कहा ठीक है सर हो जाएगा। अब देखो जस्ट एंड ह्यूमन कंडीशन दे दी तो क्या तुम सैलरी नहीं दोगे? बिल्कुल दोगे। लिविंग वेज होनी चाहिए, वेज अलग चीज़ हो गई, living wage in the sense means कि वो जो वेज हो ना उसके, वो हमेशा जस्टिफाई करती हो इकोनॉमिकली कंडीशंस को जस्टिफाई। It means वो इतनी उसको वेज मिले कि वो अपना लिविंग स्टैंडर्ड को रेज कर पाए, अपने सारे काम कर पाए, ये सब चीज़ें हों, ठीक है। तो कहा ठीक है सर, हमने राइट टू वर्क दिया, ठीक है, ह्यूमन कंडीशन दी काम करने की, ठीक है, अब तुम सैलरी दोगे मतलब लिविंग वेज वाला 43, जी सर हो जाएगा। फिर कुछ टाइम बाद ध्यान आया कि यार आजकल सिर्फ सैलरी से ही काम नहीं चलेगा, वर्कर्स का पार्टिसिपेशन भी होना चाहिए मैनेजमेंट में। बिल्कुल, क्योंकि जैसे इंडस्ट्रीज ग्रो कर रही है, अगर वर्कर को मोटिवेट करना है तो उसका पार्टिसिपेशन अगर मैनेजमेंट में होगा तो अपार्ट फ्रॉम सैलरी उसके लिए मतलब उसके लिए भी बेनिफिशियल है और कंपनी के लिए भी। बिल्कुल, हम देखते हैं जैसे कि बोनस शेयर्स इशू करती है कंपनी, दिवाली में भी हम सुनते हैं कि इस कंपनी ने अपने इतने एम्प्लॉयज़ को अपने शेयर्स दे दिए, ठीक है ना, बोनस शेयर्स, तो वो चीज़ें होती हैं। तो यही बोला गया 43A से, पहले भूल गए थे हम इसे, ऐसे याद कर लो आप, पहले भूल गए थे, बाद में याद आया कि यार वेज से काम नहीं चलेगा अब तो भैया सब चीज़ चेंज हो चुकी है, तो चलो पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर भी डालो, जी सर ठीक है। 42nd amendment है, अमेंडमेंट याद रखना, ठीक है। इतना हो गया। फिर इसमें बोला गया कि भाई प्रमोशन ऑफ कोऑपरेटिव सोसाइटीज़, जब तुम इतना वर्क का काम कर रहे हो तो एक काम करो, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ का भी आजकल ज़माना आ चुका है, तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को भी तुम प्रमोट करोगे, ठीक है सर हो जाएगा। अब देखिए वर्क से रिलेटेड कितने हो गए, अगर हम पीछे से देखें वर्क हमने पढ़ा था 41, ठीक है ना, 41 तो हो गया broad principle, right to work, education ये। अब 41 के बाद वर्क में कितने लेटर हैं, 4 लेटर, WORK, 4 है। ऐसी 41 से आगे वर्क से रिलेटेड कितने प्रिंसिपल्स हैं, 4। 42 just and human, just and human condition के बाद हम उसे सैलरी देंगे, सैलरी के बाद उसका पार्टिसिपेट करवाएंगे, पार्टिसिपेट के बाद हम कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को भी प्रमोट करेंगे। 4 चीज़ें हो गई, ठीक है। तो ये चारों प्रिंसिपल्स किससे रिलेटेड है, वर्क से रिलेटेड, ठीक है। हो गया 43B तक। नाउ 44, ये हम सबको पता रहता है, बचपन से ही हम पढ़ रहे हैं और अभी भी पढ़ते आ रहे हैं। Uniform civil code for the citizens. पहली बात तो इसे आप पूरा याद रखना, फॉर the citizens हैं। आजकल कंफ्यूज करते हैं क्वेश्चंस देखिए कि फॉर नॉन सिटीजन्स, तो नॉन सिटीजन से हमें क्या लेना देना, ठीक है ना। यूनिफॉर्म सिविल कोड सिर्फ सिटीजन्स के लिए है, इतना याद रखना। अब इसको आप कैसे याद रखोगे, वैसे तो आपको सबको याद होगा, बट फिर भी याद करने का तरीका है, क्योंकि जब भी यूनिफॉर्म सिविल कोड का बात आती है तो हम ये सोचते हैं कि यार हमारे सबसे पहले माइंड में ये आता है कि अच्छा इसका मतलब है हिंदू और मुस्लिम के जो पर्सनल लॉज हैं वो एक हो जाएंगे, ठीक है। तो इसमें आप ऐसे याद रखोगे कि 44 आगे वाला 4 हिंदू मान लो, पीछे वाला 4 मुस्लिम मान लो, और दोनों के जो लॉज है वो क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे। मतलब हिंदू और मुस्लिम के पर्सनल लॉज सेम हो जाएंगे, तो 4 और 4 दोनों सेम हो गए, ठीक है। तो ऐसे आपको याद हो गया 44, और ये हो गया uniform civil code, as simple as that, ठीक है। नाउ आगे चलते हैं, देखो 45, अब देखो हमने पहले वर्क का पढ़ा, ठीक है, वर्क के 4, वर्क में 4 लेटर हैं और वर्क से रिलेटेड 4 हैं, 42, 43 और 2 हम भूल गए थे, 43A और 43B। फिर हमने एक बीच में पढ़ लिया 44, दोनों सेम है, हिंदू मुस्लिम, ठीक है। नाउ 45 कैसे याद रखोगे आप, क्योंकि हमने 41 में क्या देखा, सबसे पहले हमने उसमें क्या काम किया, वर्क पे काम किया, राइट टू वर्क। अब इसका पकड़ लो एजुकेशन, एजुकेशन पे आओ। एजुकेशन के लिए क्या करने वाले हो भाई, देखो provision for early childhood care and education to children below the age of 6 years। इसमें क्या है, below the age of 6 years, जब से राइट टू एजुकेशन आ चुका है तब से इसमें सिर्फ below the age of 6 years को हमने रखा हुआ है, ठीक है। 6 to 14 आगे चला गया तो below the age of 6 years 45 में आप सिर्फ इतना याद रखिए, हमने वर्क उठाया, वर्क के प्रोविजंस देखे, फिर UCC देखा, यूनिफॉर्म सिविल कोड, ठीक है। फिर 45 में हमने देखा provision for early childhood care, ठीक है, एंड एजुकेशन, एजुकेशन कौन सा है, below the age of 6 years, ये 45 में है, ठीक है। चलो भैया तुमने एजुकेशन का भी ध्यान रखना है, उनका जी सर हम ध्यान रखेंगे। ये हो गया 45। आगे चलते हैं, अब देखिए, क्या तुम सिर्फ एजुकेशन जनरली ध्यान रखोगे? नहीं, तुम्हें कुछ जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन या फिर SC STs है ना, उनके लिए भी तुम्हें एजुकेशन को प्रमोट करना है, ठीक है। एक तो हो गया जनरल सेक्शन एजुकेशन से रिलेटेड, एक हो गया वीकर सेक्शन वाला, जैसे promotion of education and economic interest of schedule caste, schedule tribes and other weaker sections, ठीक है जी सर। एजुकेशन के 2 पॉइंट्स हो गए, ठीक है। अब आ जाओ 41 में फिर से एक बार, क्या गया हमारा 41, ये रहा 41 में आ गया हमारा राइट टू वर्क हो गया, 4 थे इसके, एजुकेशन 2 थे, पब्लिक असिस्टेंस। अब पब्लिक असिस्टेंस का इसका पॉइंट पकड़ के अब हम आगे के articles देखेंगे, ठीक है। एक कुछ ये रहा 47। देखो भैया, पब्लिक असिस्टेंस के लिए अब तुम सबका लेवल ऑफ न्यूट्रिशन को ध्यान में रखोगे, standard of living and improve public health. तुम ऐसे काम करोगे, ये तुम्हारी ड्यूटी बनती है कि तुम सबका लेवल ऑफ न्यूट्रिशन भी रेज होता रहे, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग सबकी इंप्रूव हो और पब्लिक हेल्थ सबकी इंप्रूव हो। जी सर, इसका भी ध्यान रख लेंगे क्योंकि ये पब्लिक असिस्टेंस वाला पॉइंट आ चुका है तीसरा, ठीक है। फिर इसमें बोला पब्लिक असिस्टेंस में एक ही पॉइंट है, ठीक है। वर्क में 4 थे, हमने एजुकेशन के 2 पढ़े और इसमें 1 पढ़ा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक दो जनरल प्रोविजन है, ये हम ऐसे याद रख सकते हैं। इसमें क्या है देखो, तुम हमने सब चीज़ ऑलमोस्ट कवर कर ली। अब organisation of agriculture and animal husbandry, ठीक है, एग्रीकल्चर का भी ध्यान रखोगे और एनिमल हस्बेंड्री का भी तुम ऑर्गेनाइज करोगे, ठीक है, ऑर्गेनाइज होनी चाहिए agriculture and animal husbandry, ji sir हो जाएगा। फिर बाद में ध्यान आया कि यार एग्रीकल्चर एंड एनिमल हस्बेंड्री तो हमने ऑर्गेनाइज कर दी, बट हमारा वाइल्ड इन्वायरमेंट तो छूट गया, वरना तो ये जो लोग हैं ये तो इन्वायरमेंट को पूरा बुरा हाल कर देंगे, ठीक है ना, स्टेट खुद कर देगी इंडस्ट्रीज लगा लगा के। तो इसलिए एक प्रोविजन ऐड किया भाई, 42nd से ही ऐड किया। देखिए 42nd amendment बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर भी मैं एक एक्सक्लूसिव वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। बट अभी हम इसको समझते हैं कि 48A में फिर हमें ध्यान आया कि यार एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री के साथ साथ हमें अपना इन्वायरमेंट बचाना चाहिए, फॉरेस्ट और वाइल्ड लाइफ भी बचाना चाहिए, ठीक है भाई, बचा देंगे, कोई दिक्कत नहीं, ऐड करो। तो protection improvement of environment and safeguarding of forest and wild life, ये 48A है, ठीक है। तो भैया एग्रीकल्चर बचा लिया, जी सर, एनवायरनमेंट भी बचाओ, जी सर बचा लिया। आगे चलते हैं, ठीक है। 49, देखो सब कुछ हो चुका है, एग्रीकल्चर भी बच गया, हमने लोगों की भी बात कर ली, विलेज पंचायत भी सबसे पहले बना दिया। अब 49 में बोला कि देखो जितने भी मॉन्यूमेंट्स हैं और नेशनल इंपॉर्टेंस की चीज़ें, इन सबको प्रोटेक्ट करना भी तुम्हारा ही काम है, ये भी हम प्रिंसिपल इसमें लिख के जा रहे हैं। कहा ठीक है सर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब 50 में बोला separation of judiciary from executive, इसको कैसे याद रखोगे? देखो judiciary और एग्जीक्यूटिव को अलग अलग करना है, मतलब 50 वाला पॉइंट है कि 50, आर्टिकल नंबर 50, 50 मीन्स दोनों की पावर 50-50 है।
ना ही judiciary को सुप्रीम मानोगे ना ही एग्जीक्यूटिव को सुप्रीम मानोगे, ठीक है। लड़ाई नहीं होनी चाहिए, सेपरेट रखो, 50-50 पावर करो इनके बीच में, इसलिए इसको आर्टिकल नंबर 50 में डाल दिया, ठीक है। ऐसे आप याद रख सकते हो कि judiciary की भी 50 है, एग्जीक्यूटिव भी 50 है, ठीक है, कोई लड़ाई की बात ही नहीं है, ना तुम सुप्रीम ना तुम सुप्रीम, तुम अपनी जगह सुप्रीम हो और वो अपनी जगह सुप्रीम है, अपने एरिया में दोनों सुप्रीम है, ठीक है, कोई लड़ाई नहीं होनी चाहिए। तो इसे 50 नंबर आर्टिकल में डाला और लास्ट में बोला देखो जो भी चीज़ें हैं हमने ये पढ़ी, इसमें ये तो हो गई कंट्री की। अब लास्ट वाला पॉइंट बोला कि देखो promotion of international peace and security को हमेशा तुम प्रमोट करोगे, ठीक है, ऐसा ना हो कि तुम्हारे इन सारे काम से इंटरनेशनली डिस्टर्ब हो रहा हो, इंटरनेशनल पीस नहीं बन रहा हो। जैसे कि और कंट्रीज आजकल काम करते हैं, जैसे पाकिस्तान को ही ले लिया जाए तो आजकल होता क्या है कि कंट्री में जो भी हो रहा है या फिर जो भी होगा वो इंटरनेशनली काफ़ी इफेक्ट होता है, इंटरनेशनल काफ़ी इफेक्ट है आजकल, ठीक है, अपने कंट्री में, अपने इन the sense her country में इंटरनेशनली काफ़ी इफेक्ट पड़ता है। जैसे पाकिस्तान की अगर हम करंट की बात करें, उसकी इतनी बुरी हालत हुई, अब आजकल अमेरिका भी उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा, क्योंकि अमेरिका को भी पता चल चुका है कि हाँ इसने अफ़गानिस्तान में जो भी किया इसका काफ़ी बड़ा रोल था। तो सिर्फ उस इंटरनेशनल पॉइंट की वजह से पाकिस्तान के अंदर वाले लोगों को बहुत ही भुगतना पड़ रहा है, ठीक है। उनके वहाँ क्राइसिस है हर चीज़ का, खाने का, डेवलपमेंट तो भूल ही जाओ वहाँ, ठीक है। और कोई भी इंटरनेशनल कंट्रीज, कोई भी कंट्री उसे मतलब मुँह लगाने को तैयार नहीं है एक तरीके से। तो ये क्या है, इंटरनेशनल इफेक्ट है, ठीक है ना। आपने इंटरनेशनल पीस डिस्टर्ब किया कहीं ना कहीं, ठीक है, तो आप इसको भी प्रमोट करोगे। ये हमारे लास्ट में एक पॉइंट लिखा हुआ है, ठीक है। तो I hope आपको ये सारे पॉइंट जो भी DPSP के हैं ये आपको याद हो गए होंगे। अगर आप इसको वीडियो को एक दो बार और देख लेंगे ना तो आपको ज़रूर याद हो जाएगा। मैंने काफ़ी सिंपल करके आपको समझाने की कोशिश करी है, और अगर आपको एक बार ये याद हो गया पॉइंट तो आप फिर इसे भूलने वाले नहीं हो, क्योंकि 2-3 बार आप पढ़ लोगे। एक बार आप क्या करना कि जैसे ये लिखा हुआ है स्लाइड्स में, आप एक A4 size sheet में लेके सबको लिखना, सिर्फ हेडिंग हेडिंग लिखना, अंदर का भूल जाओ, अंदर का वो सेम ही होता है। एक दो बार आप पढ़ोगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट मेन हेडिंग होती है, ठीक है। तो देखिए अगर आपको ये वीडियो से ना ज़रा भी हेल्प मिली हो तो देखिए मेरा मोटिवेशन ज़रूर कीजिएगा, इसको लाइक ज़रूर कीजिए वीडियो को, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। और अगर आप ऐसी ही, अगर आप याद करने का कोई भी आपको लगता है कि हाँ इस सब्जेक्ट law से रिलेटेड हमें याद करने के पॉइंट्स या फिर कोई स्टोरी के रूप में चाहिए, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उसको ज़रूर बनाऊँगा, ठीक है। Thank you so much, bye bye.